आपके पास lava blaze 1x 5g है या फिर ब्लेज सीरीज़ का कोई और फ़ोन है तो यहाँ पे आप नोटिफिकेशंस को कैसे टर्न ऑफ कर सकते हैं अपने फ़ोन में, कैसे इनेबल कर सकते हैं। तो नोटिफिकेशन की सेटिंग के लिए आप यहाँ पे क्या करेंगे, सेटिंग पे जाएंगे, इस टाइप से ऑप्शन देखने को मिलेगा, स्क्रॉल कर लेंगे। अब यहाँ पे नोटिफिकेशंस का ऑप्शन है, आप इस पर क्लिक कर लेंगे। सबसे पहले यहाँ पे लॉक स्क्रीन का एक ऑप्शन आता है, आप इस पे जाएंगे तो यहाँ पे ना एक ऑप्शन मिलता है hide silent conversation and notifications. कुछ कन्वर्सेशन या फिर नोटिफिकेशन अगर हाइड वो साइलेंट है तो आपके लॉक स्क्रीन से हाइड रहती है ये वाले ऑप्शन से। अगर आप ऊपर वाला ऑप्शन चूज़ कर देंगे तो आपकी बातचीत शो हो जाती है, जो भी मैसेज आता है। वैसे तो मैं ये बीच वाला ऑप्शन चूज़ करके रखूँगी। और इसके बाद एप्लीकेशंस का ऑप्शन है, आप इस पर क्लिक कर लेंगे, इस पे जाएंगे, ऑल ऐप पे क्लिक कर लेंगे। ऑल ऐप पे देख लेंगे कि जो ग्रे कलर के हैं इसके नोटिफिकेशन बंद है, लाइट ग्रे, और थोड़ा सा डार्क ग्रे है ना तो इसके नोटिफिकेशंस यहाँ से आप ऑन ऑफ कर सकते हैं, ठीक है। और ऐसे बंद कर देंगे, मतलब जो डार्क ग्रे है इसके आप ऑन ऑफ कर सकते हैं, लाइट ग्रे वाले को आप नहीं छेड़छाड़ कर सकते क्योंकि ये सिस्टम के एप्लीकेशंस हैं, इसको आप ऑन ऑफ नहीं कर सकते। और ये जो ब्लू कलर के हैं इसके नोटिफिकेशंस ऐसे करके आप टर्न ऑफ कर लेंगे, इनके नोटिफिकेशन टर्न ऑफ हो गए। अब किसी का और नोटिफिकेशन ऑन करना है तो ऑन कर लेंगे, ऐसे करके बारी बारी से देख लेंगे। अब आइकन पे क्लिक करेंगे तो ये अंदर से कुछ सेटिंग्स आ जाती हैं, जैसे कि क्रोम वगैरह हो गया जिसमें ज़्यादा सेटिंग्स होती है। मैंने तो इसकी सेटिंग बंद कर रखी थी ना, इस वजह से शो नहीं कर रहा। ब्राउज़र से रिलेटेड, डाउनलोड से रिलेटेड ये सारे नोटिफिकेशंस होती हैं, तो ऐसे ऑन ऑफ कर लेंगे, बाकी बैक कर लेंगे। अब यहाँ पे ना आपको नोटिफिकेशन हिस्ट्री का ऑप्शन देखने को मिलता है, आप इसे ऑन कर देंगे तो जो भी मैसेजेस वगैरह स्नूज नोटिफिकेशंस हैं सब यहाँ पे आपको शो हो जाएंगी। और कन्वर्सेशन है, देख सकते हैं मैसेजेस और बबल्स यहाँ पे शो अगर करना है तो ऑन रखेंगे, नहीं करना है तो बंद कर देंगे। तो ऐसे जो पॉपअप आता है ना स्क्रीन पे बबल्स का, वो आपका ऑफ हो जाएगा। अभी मैं ऑन करते करके रख देती हूँ। इसके बाद यहाँ पे डिवाइस एंड ऐप नोटिफिकेशंस आ जाते हैं, इसको आप छोड़ देंगे जो जैसा है। और सेंसिटिव नोटिफिकेशन को आपको हमेशा ऑफ रखना है, जैसे कि आपके फ़ोटो वीडियो शो ना हो लॉक स्क्रीन पे, तो ये ऑफ रखेंगे। इसके बाद यहाँ पे अगर आपको साइलेंट नोटिफिकेशन को स्टेटस बार से हाइड रखना है तो इसे ऑन रखेंगे। snoozing आपको बंद रखने का रिकमेंडेशन देती हूँ, क्योंकि यहाँ पे क्या होता है कि आपका एक नोटिफिकेशन पूरा दिन आपकी स्क्रीन पे आता रहता है जब भी आप स्क्रीन को अनलॉक करते हैं तो, ठीक है। जब तक आप उसको पढ़ नहीं लेते तब तक वो स्क्रीन पे दिखता रहेगा।
तो इसको मैं बंद कर करके रखूँगी। आपको ऑन करना है तो कर लेंगे। अब notification डॉट अगर टर्न ऑफ करना है तो जो रेड कलर का डॉट है ना वो यहाँ से आप ऑफ कर सकते हैं। इन्हेंस notification ऑन रखेंगे क्योंकि इससे आपको रिप्लाई का और मैसेज टर्न ऑफ का ऑप्शन देखने को मिल जाता है व्हाट्सएप वगैरह के नीचे, ठीक है। इसके बाद बैक कर लेंगे। अब एक notifications का ऑप्शन और आता है कि आपका जो मैसेज होता है अगर लॉक स्क्रीन पे शो हो जाता है तो उसको कैसे हाइड करना है उसकी वीडियो आप अलग से देख लेंगे, ठीक है, मैसेज कंटेंट की। तो इसी टाइप की इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए आई बटन पे क्लिक कर लेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।